प्यारे दोस्तों, प्यारे बच्चों, आज मैं आपको एम्ब्रॉयडरी ऑफ राजस्थान, राजस्थान की क्या कढ़ाई है, इस पर चर्चा करूंगी, इसको विस्तार से बताऊंगी। राजस्थान की मुख्य कढ़ाई है एक मोची भारत। जैसा कि आप नाम से जानते हैं मोची भारत, ये बनता है चैन टाका से। चैन टाके की कढ़ाई जो होती है उससे ये मोची भारत बनता है। इसको बनाते हैं मोची जाति के लोग, वो जो जूते बनाते हैं उनको मोची कहते हैं, जिसको चमार भी बोलते हैं कई जगहों में, और मेघवाल जाति के लोग इसको बनाते हैं। खास करके इसे जो कढ़ाई की जाती है वो जूते और जूतियों पर की जाती है। राजस्थान की जूतियाँ फेमस है पूरे देश में नहीं बल्कि पूरे वर्ल्ड में, जूते और यहाँ की जूतियाँ। और इस पर जो टाके किए जाते हैं वो चेन स्टिच से किए जाते हैं। जूतियों पर जो कढ़ाई की जाती है, यहाँ कितनी फेमस होती है जूतियाँ कि मैं आपको क्या बताऊँ। अभी मैं बताऊँगी कल, मेरे पास है एक जूती मोची भारत की बनी हुई, कल दिखाऊंगी आपको। इसको हुकनुमा सुई से बनाते हैं, सुई जो होता है हुकनुमा बनाते हैं और पीछे की तरफ से धागे को उसको खींचते हैं। धागे को उल्टी तरफ से सुई की सहायता से सीधी तरफ से खींचते हैं और चेन टाँके की सहायता से नमूने की बाहरी रूपरेखा बनाई जाती है। फिर इसका जो फीलिंग होता है, जैसे बीच की जो भराई होता है वो बीच का भराई भी किया जाता है चैन टाँके से। जैसे अभी मान लो ये तो हमारी दूसरी कढ़ाई वाली है, है ना, और कहीं कहीं पर इसमें बीच बीच में अबरख भी, अबरख के या कांच के छोटे छोटे शीशे भी लगाए जाते हैं, जिससे कि जूतियाँ और भी बहुत सुंदर दिखती हैं। खास करके जो दूल्हे और दुल्हन का जूतियाँ होती हैं वो यहाँ की बहुत फेमस होती हैं। और इसकी बिक्री मेलों में खूब होता है, ऐसे भी खूब होता है। तो एक फेमस है राजस्थान के एम्ब्रॉयडरी में मोची भारत। नमूना होता है प्राकृतिक, खास करके लताओं को कांच या अभ्रक के छोटे छोटे टुकड़ों से सजाते हैं। जैसे ये कांच है, आप देख रहे हो कांच है या अभ्रक है, ये ये तो अब अभ्रक है, अभ्रक से इसको नमूने को सजाते हैं। ये भी जो दुपट्टा है ना हमारे, ये राजस्थान का ही है। ये शॉल मेरा राजस्थान का ही है। ये खास करके बाड़मेर में इसकी ऐसी इस तरह की डिज़ाइन खूब बनती है। वुलन का है और इसका जो डिज़ाइन आप देख रहे हो ना साइड का, ये बाड़मेर का है। ये शॉल देख लो आप। चलो उसके बाद आता है दूसरा राजस्थान के फेमस एम्ब्रॉयडरी है, उसको कहते हैं हीर भारत।
नमूने को धागे से भरने को हीर भारत कहलाता है। जो भी नमूना आपने बनाया, जो सैंपल बनाया, उस सैंपल को धागे से भरने की जो प्रक्रिया है वो हीर भारत भारत कहलाती है। बाड़मेर में, अभी मैंने नाम बताया बाड़मेर, जैसलमेर, वहाँ पर खूब अच्छी कढ़ाई होती है। बाड़मेर में सेटिन स्टिच से, काज टाँका से, हेरिंग बोन टाँका से या डंडा टाँका से, ये देखो, ये नमूने आपको अच्छे से दिख जाएंगे। जगह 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 पर कांच का किया हुआ है और बीच बीच में जो भराई की गई है वो सैटिन स्टिच से किया गया है। साटिन और सैटिन स्टिच स्टिच दोनों मैंने आपको बताया हुआ है। साटिन जिसमें लंबवत बाने के ताने के धागे रहते हैं और फ्लॉट से निकलता है, और जो सैटिन होता है वो उसमें बाने के धागे से होकर के फ्लॉट निकलते हैं। ये मैं अलग चीज़ है जो मैं बाद में बताऊंगी। तो सैटिन धागे से इसको तैयार करते हैं। साधारणतः इसमें लॉन्ग एंड शॉर्ट स्टिच भी काम में लेते हैं। और इनकी जो कढ़ाई है वो गुजरात के कच्छ से मिलती जुलती है। ऊनी और सूती वस्त्रों पर काढ़े जाते हैं। बिना बटे ऊनी, सूती, रेयोन अथवा रेशमी धागे से इनकी कढ़ाई की जाती है। और इसमें खास करके जो कलर यूज किया जाता है, वाइब्रेंट कलर यूज किया, किया जाता है, ब्राइट कलर यूज किया जाता है, जिसमें खास करके सफ़ेद और काला तो रहेगा ही रहेगा, जामुनी, नीला, गुलाबी, लाल, हरा, इन सारे रंगों से आप ये देखो ना, इसी डिजाइन में आपको पीला है, सफ़ेद रंग से किया हुआ, ताकि है ना अलग से ही डिजाइन इसकी दिखती है। ये देख लो, ये बाड़मेर का ही डिजाइन का शॉल बना हुआ है जिसको मैंने आपको दिखाया है। इसके बाद आता है फोक कढ़ाई, जिसको हम भारत काम भी कहते हैं। इसका मतलब होता है भराई का काम। ये राजस्थान के जाट जाति के जो लोग होते हैं उनमें खास करके यहाँ के जो लड़कियाँ होती हैं, महिलाएं होती हैं, इस काम को ज़्यादा करती हैं। इसमें जो टाके का उपयोग किया जाता है वो होता है चैन टाका, लंबी और छोटी टाका। बाड़मेर में जो चीज़ें बनती हैं, जो स्टिच की जाती हैं, वो satin stitch, button hole stitch, herringbone stitch, stem stitch, इनसे धागे तैयार, इनसे जो है ना नमूने काढ़े जाते हैं और वस्त्र तैयार किया जाता है।
और इसमें एक और कढ़ाई है एप्लिक वर्क। सब जानते हो एप्लिक वर्क, पैच वर्क आपने नाम सुना होगा, एप्लिक वर्क नाम सुना होगा। तो जो एप्लिक वर्क है राजस्थान की मारवाड़ी महिलाएं करती हैं एप्लिक। जो जैसे ये हमारा मुख्य कपड़ा है और इसके ऊपर जो हम काट करके जो डिजाइन लगाएंगे, ऊपर से जो सिलाई करेंगे, ये हमारी एप्लिक वर्क कहलाती है। मेरे पास एक साड़ियाँ थी लेकिन फट गई है, अभी है नहीं फ़िलहाल, मैं तो दिखाती आपको एप्लिक वर्क की बहुत ही सुंदर सुंदर यहाँ पर बेडशीट और चादर का कवर ये सब तैयार किए जाते हैं एप्लिक वर्क। राजस्थान की मारवाड़ी स्त्रियाँ इसको करती हैं। का यह जो यहाँ की जो एम्ब्रॉयडरी है वो काठियावाड़ के एम्ब्रॉयडरी से काफ़ी मिलता जुलता है। और सफ़ेद या कोई भी एक प्लेन कलर के कपड़ा होता है उस पर एप्लिक वर्क किए जाते हैं। नमूना खास करके पशु पक्षी मानव आकृतियाँ तैयार की जाती हैं। टाँका होता है सिंपल रनिंग स्टिच, तुरपाई से इसको सिलते हैं। इसका ज़्यादातर का उपयोग बैग में, कुशन कवर में, सोफ़ा कवर में और साड़ियों में किया जाता है। कई बार नाइटी में भी बहुत सुंदर सुंदर डिजाइन इसको इसे तैयार किए जाते हैं। जैसलमेर में पैच वर्क के बहुत ही क्वालिटी वर्क किया जाता है जैसलमेर का। और इसमें जो पैच लगाए जाते हैं, जो पेबंद लगाए जाते हैं, वो हरा, भूरा, मैरून या काले रंग का पैच लगाया जाता है। ये जैसलमेर का है। टाँका इसमें जो करते हैं खास करके डार्निंग स्टिच या सिंपल रनिंग स्टिच का उपयोग किया जाता है। इस शॉल में हम आपको बता रही हूँ सिंपल रनिंग स्टिच दिखाती हूँ मैं आपको, कहीं ज़रूर होगा पड़ा हुआ सिंपल रनिंग स्टिच। ये देखो ऊपर के जो धागे हैं ना, आगे और पीछे दोनों तरफ से सिंपल रनिंग स्टिच से बना हुआ है, कच्चा टाका से। ये जो डिज़ाइन आपकी फिलिंग की हुई है ऊपर का बीच वाला पोर्शन आप ये देखो नज़दीक से, ये सिंपल रनिंग स्टिच है। बीच वाला जो ये जो सफ़ेद सफ़ेद जा रहा है लाइन, सिंपल रनिंग स्टिच से बना हुआ है। इसके बाद आता है बीड वर्क। राजस्थान के जालौर जिलों में मोती का काम खूब होता है। बीड कहते हैं मोती को, बीड वर्क। इससे टोपी, पर्स, बच्चों के खिलौने, इन पर कढ़ाई की जाती है बीड वर्क से। पर्स में बहुत सुंदर सुंदर यहाँ पर आ, मोतियों के काम से पर्स बहुत अच्छे से तैयार किए जाते हैं। डिजाइन जो होता है खास करके इसमें ज्योमेट्रिकल, ये भी देखो ज्योमेट्रिकल डिजाइन का ही बना हुआ है। जो शॉल है ना इसमें मैक्सिमम ज्योमेट्रिकल डिजाइन का ही उपयोग किया गया है, आप देख सकते हो। तो ज्योमेट्रिकल डिजाइन का इसमें उपयोग किया जाता है। इसके अलावा पशु पक्षी, मानव आकृति भी उकेरे जाते हैं।
और राजस्थान की एक एम्ब्रॉयडरी और है जो कहलाती है मेयो एम्ब्रॉयडरी। राजस्थान के अलवर और भरतपुर ज़िले में मेयो एम्ब्रॉयडरी की जाती है। और ये जो मेयो एम्ब्रॉयडरी है ये पंजाब की फुलकारी से काफ़ी हद तक मिलता जुलता है। इसमें जो टाँके यूज किए जाते हैं वो चैन टाँके होते हैं और डार्निंग टाँका होता है। चटकीले रंग के रेशमी धागों से इसे बनाए जाते हैं। भराई का काम चैन टाँका से किया जाता है। भराई का काम सफ़ेद और काला रंग से किया जाता है। कभी-कभी हरा, लाल, पीला और जामुनी रंग से भी इसकी भराई का काम होता है। इसके बाद यहाँ की और एक कढ़ाई है धार्मिक कढ़ाई, रिलीजियस एम्ब्रॉयडरी। तो राजस्थान के जो जैन और वैष्णव मंदिरों में कढ़ाई किए हुए जो वस्त्र चढ़ते हैं उनमें धार्मिक कढ़ाई का उपयोग किया जाता है। जैन लोग अपने मंदिरों में जो चढ़ाते हैं वस्त्र को वो धार्मिक कढ़ाई से मिलता जुलता है। इसके बाद आता है पिछवी कढ़ाई। ये नाथ द्वारा एक जगह है उदयपुर में, आपने नाम सुना होगा, अनिल अंबानी का नाम आपने सुना होगा, मुकेश अंबानी का नाम सुना होगा। तो मुकेश अंबानी का पूरी फैमिली नाथ द्वारा में जो श्रीनाथ जी हैं, भगवान श्रीनाथ, उनके बहुत बड़े भक्त हैं। तो राजस्थान में एक जगह है नाथ द्वारा, वो उदयपुर के पास है, वहाँ पर पिछवी कढ़ाई की जाती है। डिजाइन जो खास करके वहाँ काढ़े जाते हैं वो होते हैं कृष्णलीला, रासमंडल, वृंदावन, कृष्ण गोपी से संबंधित नृत्य, वन, तुलसी वन। तो कृष्ण और गोपियों से संबंधित जो एम्ब्रॉयडरी की जाती है वो पिछवी कढ़ाई की जाती है। पिछवी कढ़ाई रंगीन सूती, सैटिन या वेलवेट के वस्त्रों पर की जाती है। तो आज मैंने एम्ब्रॉयडरी ऑफ राजस्थान इसके बारे में विस्तार से चर्चा किया है। वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और दूसरे बच्चों को भी अपनी जो आपने आपके पास जो वीडियो है उस दूसरों को भी भेजें ताकि वो दूसरे बच्चे भी लाभान्वित हों। चलो हम मिलते हैं अगले वीडियो में अगली बातों के साथ, तब तक दो इजाज़त जाने की। Okay bye.